पहली पतनी और दो बच्चे को छोड़ एक सक्स कर रहा था दूसरा साधी लेकिन उसे क्या पता था कि बीच मंड़प से सीधे जेल जाना पड़ेगा दर्भंगा के यूनिवर्सिटी थाना स्यामा माई मंदर परशड में पहली साधी से दहेज न मिलने से नाराज पती दूसरी साधी रचा रहा था तभी विश्विद्याले थाना पोलिस ने सिकायत मिलने पर मंदर परशड में मंडप में बैठे दूलहा दूलहन को वहां से उठा ली और साधी रुगवा दी दरसल ये पूरा मामला दरभंगा के महला कादिराबाद निवासी स्वर्गिये बैजनाद सा के पुत्री चंदा देवी की साधी 1997 में बटिया सराय महले के महावीर सा के बेटे विक्रम सा से बड़ी धूमधाम से हिंदू रिती रिवास से हुई थी जिसके बाद दोनों को दो बच्चे एक लड़का और एक लड़की हुई थी लेकिन साधी के बाद से ही चंदा देवी को मन मुताबित दहेज न मिलने के कारण ससुराल वालों के द्वारा प्रतारना सुरू हो गया था उसे मारा पीटा जाने लगा था जिसको लेकर कई बार दोनों पडिवारों में बिवाद भी हुआ था और समाजिक अस्तर पे पंचायती भी बैटी थी समाज की अंदेखी कर दहेज के भूखे पती और उसके पडिवार वालों ने चंदा देवी के दोनों बच्चों के साथ मार पिट कर घर से बाहर निकाल दिया था वहीं इस विसे में पहली पतनी का भाई क्या कुछ कह रहा है आप हो सुने सब्सक्राइब करेंगे करेंगे करते हैं मेरे पासा वाइस में पिछले साल फर्वरी मैंना है जो कि हमरा भाई के लिए तो उसके साथ महला वाला मिर्दे मार पिट किया तर गो भाण दिया तेरह वो टागा पड़ा से लिए असके बढ़ती कि वहाली पर करने लगा घर में जवदस्ती मार पीट बहान के साथ अभी क्या हुआ है अभी क्या हुआ है अभी साधी कर रहा है हुआ को पसाचला वही आ है रुपा ने कि यह दूसरा साधी कर रहा हुआ आपने पहले पतनी के भाई को सुना घटना के 17 साल बाद दहेज के लोबी 22 साल के लड़का और 18 साल के लड़की के पिता विक्रम सा अपनी दूसरी साधी धार्मिक न्याय अंतरगत मा स्यामा काली मंदिर में कर रहे थे वहीं एन मोके पर पहली पतनी चंदा दीवी इका भाई विस्वेदाले थाना पहुँच गया और वहां मामला दर्ज करवाए थाने की पुलिस ने साधी हो रही जगा पर पहुँचे जहां पहली पतनी के साथ रहते दूसरी साधी रचा रहे दूला विक्रम एवं उसके पिता महावीर सा को गरफतार कर लिया और थाने में लिया आए वहीं जिस लड़की से विक्रम दूसरी साधी रचाने जा रहा था उस लड़की के पड़िजनों का कहना है कि विक्रम साह ने अपनी पहली साधी के बारे में हम लोगों को नहीं बताया था यही कारण था कि हम लोग साधी स्यामा माई मंदिर में हिंदू रिती रिवाज से विक्रम सा की साधी करवार हे थे वो वहीं लड़की का पिता प्रमूत सा क्या करता है पता क्यों ने अप लगाया तो दोनों ने दहेज वाली बात को जूट परताया और लड़की पर ही आरोप लगाने लगे इस मामले में दूला विक्रम सा और दूला का पिता जो है वो क्या कुछ कर रहा है आपको भी सुने आप शुपिया ना आप साधी सुधा है ना पहले से दिया पूदा भी है तलाक लिये हैं तलाक उच्छा शुटी हुआ है शुटा शुटी कैसे हुआ है किसके दौरा हुआ है तलाक लिये है आप शुटे किसे अनलेद किसралा भी आपस टौरी करें है किसरे और भाल भच्छे दार्श्चा जुटा शुटा और कि आंसाधी बालता पहला यsटा पाहला साधी नहीं का लड़ी से त्रम लड़ी है बज्ञाच परसाद गुपता की लड़की थी उसी साथ साधी की थे चत्ता दिन पले प्गाने नहीं हो दिया पुदा हुआ आपको दू पून थी कर रहा है लड़की कर रहा है लड़की से आपकर रहा है तो वह था नम है पर नहीं क्रेंखच क्या नम है अब असे पहला सादी कह हुआ था पुटर है क्या नम है जंदा देवी अब बच्चा क्या नम है जोनों बच्चा कनाम पुता नम का पहले से साधी सुधा है क्यों दिया पुता है तो लड़का लड़की कितने वर्ष का है लड़की कहा साधी किये थे बेटा का कदराबाद किनके लड़की साधी किये थे अच्छा भुला गया लड़का का डवार्ट सभेले रहा डाइबोर्स कि लड़का का डाइबोर्स करवाए तो लड़की सोरा छुरी करवाए तो पर आप किसके पर्मिशन साधी करें दूसरा लड़का का मजबूर हो गए क्या मजबूर समाज के सामने गए हाँ पोट में गए ठाना में गए क्यों नहीं गए और बजबूरी था अब बिबार थे एक लड़की का तो जीवन बर्बाद हिसाई हो गया जो पोता-पोती आपको जवान है और शाथ महिंदा से गाइब है गाइब है आपने दूलहा विक्रम सा और उनके पिता दोनों को सुना अजिन्हों ने बताये कि दहेज लेने वाली बात जूट है और लड़की पर ही आरोप लगाने लगे तो फिलाल के लिए इतना है साथे चानल को सब्सक्राइब करें फेस्बुक पेज को लाइक करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद